माहौल बहुत साफ है। भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए के सरकार पूर्ण बहुमत सरकार बनाएगी।
नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। bihar में चुनाव से ठीक पहले बेंगलुरु दक्षिण लोकसभा सीट से सांसद और भारतीय युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष tejasvi surya bihar दौरे पर पहुंचे थे। यहां पर दो दिनों के दौरे पर वो आए थे और जितने भी भाजपा के कार्यक्रम हैं उन्होंने उसमें शिरकत की थी। लेकिन आज वो फिर से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। इस दौरान जब उनसे bihar chunav को लेकर पूछा गया तब उन्होंने कहा कि एन डी ए पूर्ण बहुमत से इस बार चुनावी मैदान में उतरने वाली है और जीत भी पक्की है। सबसे पहले सुनिए क्या कुछ कह रहे tejasvi surya.
bihar एक पुण्य धरती है, लोकतंत्र का धरती है, मंदिर है। मेरा दो दिन का प्रवास अत्यंत यशस्वी हो चुका है। मैं इसलिए हमारे प्रदेश अध्यक्ष दुर्गेश जी को और उनका पूरा युवा मोर्चा का टीम को मैं धन्यवाद और अभिनंदन करता हूं। और माहौल बहुत साफ है। भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए के सरकार पूर्ण बहुमत सरकार बनाएगी। नमस्कार।
तो tejasvi surya ने ये बता दिया है कि इस बार एन डी ए पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने वाली है। लेकिन जिस तरीके से tejasvi surya bihar की धरती पर आए थे, पहली बार bihar दौरे पर वो आए थे, ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे थे कि tejashwi yadav को कठोर चुनौती देंगे। और जिस तरीके से tejashwi yadav हर मुद्दे को लेकर नीतीश सरकार पर हमलावर नजर आ रहे हैं, बेरोजगारी के मुद्दे को वो उठाने की कोशिश कर रहे हैं, युवाओं से जुड़े जो तमाम मुद्दे हैं, पलायन का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, उद्योग का मुद्दा हो, तो ये तमाम मुद्दे को लेकर जिस तरीके से nitish kumar पर हमलावर नजर आ रहे हैं, केंद्र की सरकार पर भी हमलावर नजर आ रहे हैं, ऐसे में ये माना जा रहा था कि अमित शाह ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला है और tejasvi surya को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाकर कहीं ना कहीं bihar की सियासत में एंट्री कराने के, की प्लानिंग अमित शाह कर रहे हैं। लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ नहीं दिखा। tejasvi surya यहाँ आए तो, लेकिन tejashwi yadav को जवाब नहीं दे पाए। माना ये जा रहा था कि bihar में तेजस्वी वर्सेस तेजस्वी वाली लड़ाई देखने को मिलेगी, क्योंकि tejasvi surya एक अच्छे प्रवक्ता हैं और काफ़ी अच्छे से वो अपनी बातें को रखना जानते हैं। तो ऐसे में जिस तरीके से उनकी एंट्री हुई थी, माना जा रहा था कि tejashwi yadav को करारा जवाब मिलेगा और बीजेपी ने ये पूरी प्लानिंग की है कि tejashwi yadav जिस तरीके से युवाओं के मोर्चे पर बोलते नजर आ रहे हैं, ऐसे में तेजस्वी को तेजस्वी ही जवाब देंगे। लेकिन वो जवाब tejasvi surya ने नहीं दिया। हालांकि दो दिनों तक उनकी चुप्पी साफ तौर पर दिखी। पहले दिन तो उन्होंने कहा कि bihar में bihar को जानने के लिए आया हूं, दो दिन के लिए दौरे पर आया हूं, देखने की समझने की कोशिश करूंगा। लेकिन जैसे यहां से वापस दिल्ली के लिए रवाना हुए तब तक तेजस्वी को लेकर उन्होंने कुछ नहीं बोला।
विपक्ष को लेकर उन्होंने कुछ नहीं बोला, बस इतना कहा है कि एन डी ए पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। ऐसे में जिस तरीके से कयास लगाए गए जा रहे थे कि तेजस्वी वर्सेस तेजस्वी वाली लड़ाई दिखेगी, वो तो नहीं दिखी, लेकिन तेजस्वी सूर्या एक चीज जरूर स्पष्ट करके गए हैं कि इस बार एन डी ए का जो गठबंधन है वो काफी पुरजोर है, काफी मजबूती के साथ इस बार के चुनावी मैदान में उतरने वाला है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे news for nation. नमस्कार।